हेलो फ्रेंट्स लीजिए मैं आ गया यूपी इंस्टेक्टर वेकेंट्सी यूपी आईटियाई अनुदेशक भरती 2022 का फ़र्स्ट यूनिट का क्लास लेकर के जिसको यूपी त्रिपलसी ने डिजाइन किया है इस पाठ्यक्रम को इस को कि हमें इस कोर्स के हिसाब से इस पा कोपी के कवर किये जाने है जैसा कि मैंने बताया था कि दो पार्ट में डिवाइड है भाग वन भाग टू तो भाग वन में आपका रोजगार कॉसल इंपलेबिलिटी स्किल्स के 60 मार्स है और 40 मार्स यानि भाग टू आपका जर्मरल नॉलेज है तो उसका यूनिट फॉस् अंग्रेजी साक्षर्ता इंग्लीज लिट्रेशी तो इंग्लीज लिट्रेशी में क्या है दोस्तों कि बहुत सारी चीजे हैं वहाँ पे लेटर राइटिंग भी है सिनोनीम से एंटोनीम से और आपके ग्रमर है, active, passive, direct, indirect, there are so many things in that English literacy. But we have to cover only three points in that course, in that syllabus. Now for UP3SC, UPITI instructor examination. तो instructor examination के लिए English literacy से हम लोगों को सारी चीजे नही पढ़नी है. We have to read या we have to study only three topics. फॉस्ट इस पंक्चुएशन जिसको हिंदी में बिरामचिन कहते हैं सेकेंड इस नंबर जिसको आप बच्चन कहते हैं और थर्ड आपका टेन से जो काल है अब दोस्तों चीजों को समझो आप क्लास फिप्थ या क्लास फॉर्थ या क्लास थॉर्ड या क्लास सिक्ष सेवनेट में ये सारी चीजें क्लास टुएल्थ तक हम सभी पढ़ते आते हैं तो अब यहाँ पर यह सवाल था कि इंग्लिस लिट्रेसी से तो कोश्चन साएंगी लेकिन कैसे questions आएंगे, कौन-कौन सा topic होगा, तो English Literacy से आपको सिर्फ तीन topic पढ़ना है, punctuation, number और tense, अब हम punctuation को explain करेंगे, उसके बाद हम number को explain करेंगे, tense को explain करेंगे, और ये तीनों ही चीजों को आप अच्छे तरीके से जानते हैं और समझते भी हैं, और मैं एक आपको outlook outlook दे देता हूँ, outlook की जो आपकी information है, जिस information के थुरू आप यहां तक पहुंच सकते हैं, चीजों को समझ सकते हैं, इसके dependent कैसे questions आएंगे, कैसे questions होंगे, हो सकता है, उसमें से भी questions हो जाएं, तो वो चीजों को हम लोग देखने वाले हैं, तो सबसे पहले हम लोग बात करे हैंगे punctuation की, तो मैं थोड़ी देर के लिए number और 10 को अटा देता हूँ, अब punctuation में क्या है, punctuation के हिंदी होती है, बिराम चिन, आप जानते हैं कि UP3 पेलर से maximum जो exam कराती है, हिंदी और English, language दोनों में कराती है, मुझे यह पूरी उम्मेद है कि जो यह paper आएगा, अनुदेसक भरती वाला, यह English में भी हो सकता है, और हिंदी में भी हो सकता है, दोनों ही language में हो सकता है, objective type के question होने हैं, तो चार option होगा, एक सही होगा, तो हम थोड़ा सा detail चर्चा कर लेते हैं, बिराम चिन का, बिराम चिन में भी क्या है, आप जैसे full stop use करते हैं, full stop use करते हैं, exclamation mark use कर करते हैं, comma use करते हैं, फिर उसके बाद semi comma use करते हैं, bracket use करते हैं, यह सारी जो चीजें होती हैं, यह हम लोगों को सीखना है, कि हाइफन है, dash है, तो यह चीजें कहां पर, यह जो exclamation, sorry, punctuation जो यह बिराम चिन है, कौन सा चिन कहां पर यूज कर, किया जाता है, जैसा जहां पर questions किये जाते हैं, वहाँ पर question marks लगता है, फिर बातें पूरी हो जाती हैं, तो dash fully stop लगता है, फिर थोड़ा देर के लिए थमना होता है, pause देना होता है, तो comma का use करते हैं, तो इस तरीके से यह बिराम चिन का प्रियोग होता है, जिसको आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ हूँ, उसके बाद मैं अगर बात करूँ, अगला अगर point था हमारा, अगला point था हमारा, यह punctuation हो गया, जो B हमने लिया था, वो हमारा था number, number जिसको हिंदी में बच्चन कहते हैं, आप जानते हैं, हर class में लोग पढ़ें, number कितने होते हैं, एक आपका singular number और दूसरा आपका plural number, जिसको singular को आप एक बच्चन बोलते हैं हिंदी में, plural को बहु बच्चन बोलते हैं हिंदी में, अब नंबर से आपको questions आएंगे, questions भी वहाँ पे रहेगा, answer भी वहाँ पे रहेगा, कौन सा answer सही है, question का, कौन सा answer सही है, उसमें से आपको select करना होगा, तो सवाल यह है, कि जब आपको number की समझ होगी, number को singular से plural और plural से singular बनाने आएगा, आता होगा, तो आप उन चीज़ों को कर पाएंगे, अगर दोस्तों, आज से यहां से, अगर आप चीज़ों को सीखना चाहेंगे, तो यह थोड़ा tough होगा, आपके लिए skill भी होगा, क्योंकि यह primary level की चीज़े हैं, जो हम लोग बचपन से सीखते आ रहे हैं, तो थोड़ा सा एक oscillation हो जाएगा, हम तो जानते ही हैं, लेकिन उसको एक बार revise कर लेंगे, एक बार पढ़ लेंगे, एक बार देख लेंगे, तो चीज़ों को हम recollect कर लेंगे, समझ जाएंगे, कि अगर यह singular दिया है, कोई number दिया है, for example पर मैं आगा, अगर आप कोई भी apple बहुत simple example ले लेता हूँ, apple है, तो apple अगर singular है, तो आप plural बनाते हैं, तो क्या लिखते हैं, apples लिखते हैं, yes लग गया, plural बन गया, तो ऐसे ही बहुत सारे numbers है, बहुत सारी चीज़ें, जैसे man है, man में yes तो आप लगाएंगे नहीं, man का जब आप plural बनाते हैं, तो man लिखते हैं, बहुत सारे ऐसी भी चीज़ें हैं, singular और plural जिनका same होता है, और उसके बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे किसी singular का plural हैं, तो उसके rule होते हैं, y को हटा करके iis लग जाता है, तो ये सारी चीज़ें को इतना detail में यहां पर पढ़ाना संभव नहीं है, ये चीज़ें आपको समझना है, कि हमें number पढ़ना है, तो number में कैसे उसके जो rules हैं, वो details आपको देख लेना है, बाकि इस पर dependent हम आपको question लिखा देंगे, एक example देखर के आपको ऐसे ही थोड़ा समय, समझा दिया कि चीज़ें कैसे होनी है, singular से plural कैसे change होना है, और plural से singular कैसे होना है, तो ये चीज़े रही, तीसरे की अगर मैं बात करूँ, तीसरा point जो हम लोगों का है, तीसरा point हम लोगों का क्या है, tense, यानि काल, अब इसके बारे में भी अगर मैं बात करूँगा, तो मैं क्या बात करूँगा, जानते हैं कि total tense, तीन होते हैं, अगर हम present, past, future, तीनों को यहां पे लिख दें, present, past, future, फिर इसके बाद जैसा कि आप सभी जानते हैं, कि तीनों के पास 4-4 part हैं, तीनों के पास 4-4 part हैं, अगर इस tense को details में जा करके, मैं यहां पर आपको explain करने लगा, उसको समझाने लगा, तो जाहिर सी बात है, यह आप भी समझते हैं, कि इस preparation में यह संभव नहीं है, कि यहां पर tense सिखाया जाए, यहां पर number सिखाया जाए, यहां पर punctuation सिखाया जाए, इसकी एक outlook दिया जा सकता है, इसकी एक idea दी जा सकती है, इसको थोड़ा example के थूरू समझाया जा सकता है, जो चीजे मैं कर रहा हूँ, और इससे questions और questions के answer मैं वो भी आपको दिखाऊंगा, कुछ मेरे पास selected questions होंगे, उसके answer भी होंगे, उसको भी आप देखेंगे अभी, अगर present tense की ही बात करूं, तो present tense में या present indefinite पढ़ेंगे, फिर present continuous पढ़ेंगे, फिर present perfect पढ़ेंगे, फिर present present perfect continuous पढ़ेंगे, ऐसे यह चारों उठके जाएंगे future में, और हर एक में, जब आप indefinite में जाएंगे, तो indefinite में भी आप simple पढ़ेंगे, फिर negative पढ़ेंगे, फिर आप interrogative पढ़ेंगे, interrogative में भी आप दो type के पढ़ेंगे, open type interrogative और close type interrogative, यानि कि यह 4 है, indefinite को फिर 4 होगा, continuous को 4 होगा, महीने भर का यह सलेवस हो महीने भर अगर आपको teach किया जाएगा, details में, example के साथ समझा कर, rule के साथ, तब जाकर कि यह चीज़े clear होगी, तो मैं यह मान के चलता हूँ कि यह चीज़ें आपको आती है, आप समझ गये कि हमको देखना क्या है, वो चीज़ें देख लेंगे, बाकी मैं कुछ questions, answer करा देत हूँ, जिससे आपको काफी हद तक idea भी मिल जाएगी, और आपको समझ भी जाएगा कि चीज़ें क्या होनी है, तो अगर आप इसमें जाएंगे, तो फिर helping verb में जाएंगे, present के, अगर helping verb में जाएंगे, do, does, फिर continuous में जाएंगे, इसे मार जाएंगे, फिर perfect में has, have जाएं form लगेगी, किसमें verb की ing form लगेगी, किसमें verb की third form लगेगी, किसमें verb में yes या yes लगेगा, तो there are so many things we have to learn, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगे, जो हमें सीखना होगा, तो यह सारी चीज़ें हैं, तो इसलिए मैं उसमें details में नहीं जाएंगे, बस यहीं पर यह चीज़ें क तो आईए, उसको हम लोग देख लेते हैं और समझ लेते हैं, पर लोगों ने मुझे से सलेवस के वारे में एक बार पूछा था, तो इसलिए मैंने थोड़ा सलेवस में दिखाना चाहूंगा, कि 11 नॉम्बर 2021 को UP SSS से उत्तर प्रदेस अधिनस्त सेवा चैन आयोग दोरा, जो सूचना जारी गई गई थी, उसमें उन्होंने बताया था सलेवस के बारे में, वो मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं, कि अभी जो मैं वीडियो करा रहा हूं, वीडियो में भी आपने देखा, वही चीज है यहां पर, कि जो वो 60 मार्क का है, तो 60 मार्क में, मैंने लिया हुआ था तो इंग्लिस लिट्रेसी में बहुत बड़ा ब्राड है यह इंग्लिस का जो चैप्टर से बहुत सारी चीजें इसमें आपको सीखनी रहती है लेकिन उन्होंने उसमें से जो कवर किया है वो कवर क्या किया है बिराम चिन्न है punctuation जिसको आप बोलते हैं फिर नंबर है जिसको singular और plural नंबर बोलते हैं एक बचन बहुत बचन और उसके बाद चेंज आफ टेंस है तो यह चीजें थी कई बार लोग ने कहा कि सर सलेबस दिखा यह सलेबस में क्या है तो मैं कुछ भी अपने मर्जी से नहीं लिया हूं जो कुछ सलेबस में दिया है ग्य इंग्लिस लिट्रेसी जिसके अंतरगत हम लोगों को punctuation पढ़ना है नंबर पढ़ना है और टेंस पढ़ना है तो आईए देख लेते हैं इस रिगार्डिंग कोश्चन जैसे पहला कोश्चन है पहला कोश्चन क्या है select the correctly punctuated sentence from the option below यानि कि इसमें जो दिया हुआ है sentence इसमें जो correct है वो हमें select करना है जैसे will you do me a favor will you do me a favor will you do me a favor तो बात यहां देखिए punctuation की है punctuation क्या अभी मैंने वीडियो में बताया कि जो sign होते हैं किसी भी sentence को लिखने के बाद जो चीन होते हैं जैसे प्रसनवाचक चीन है हाइफन है डैस है question mark है exclamation mark है इसमें बोदक जो चीन है तो यह सब चीजों का ध्यान देना है तो इसमें जब question किया गया है will you do me a favor क्या आप मेरे पक्ष में करेंगे तो यहां पर question है तो question है तो आप देख पा रहा है A, B, C में देखिए A में full stop यहने पूरी बात को simple लंग से कहा है B में question mark लगाया है क्या आप मेरे favor में करेंगे will you do me a favor क्या आप में भी इसलिए यहां पर देखिए कामा दिया हुआ है तो इसलिए यहां पे फूल इसलिए भी रॉंग होगा अगर हम लोग बी की बात करें तो विंडू इहां पर है question mark प्रस्णवाचक कचिन जो यह बताता है कि this sentence sentence is correct तो question number first का भी सही होगा उसके बाद हम question two की बात करेंगे select the correctly punctuated sentence from the option below क्या कह रहा है question number 2 कि जो यह दिया है इसमें जो correct sentence है वो आपको select करना है तो दोस्तों मैंने कई बार चीजों को कही है कि English की थोड़ी समझ होगी थोड़ी जानकारी होगी तो ही इन चीजों को कर पाएंगे अन्यता यह English का पर है इंग्लिस का पार्ट है जो आपके exam में आने तो तब ही हम चीजों को समझ पाएंगे और कर पाएंगे मैंने थोड़ा model paper की तरह एक आपको समझ के लिए एक idea के लिए यह questions चूस किया है इनसे आपके questions आ भी सकते हैं इनके base पर भी आ सकते हैं तो यह चीज को आपको ध्यान में रखते विए चीजों को समझना है तो how beautiful is the sky full stop how beautiful the sky is question mark how beautiful the sky is फिर question mark यहाँ पे बीच में exclamation mark भी है इसमें बोदक्चिन भी है how beautiful is the sky मतलब जो आस्मान है कितना अच्छा है कितना सुन्दर है तो इसके बारे में आप जानते हैं कि यह exclamation type का sentence है तो अगर हम देखें इसको तो यहाँ पर देखेंगे कि how beautiful the sky is exclamation mark है और यह exclamatory type का sentence है तो यहाँ पे जो answer होगा आपका D सही होगा तो D सही होगा तो इसी प्रकार से चीजों को आपको समझना है कि यह जो चीजें सब punctuation है और सब symbols से रिलेटेड है question number third the select the correctly select the correctly punctuated sentence from the option below option 4 फिर आपको नीचे दिया गया है इसमें से जो question आपको सही है वो आपको कामा फूल स्टाप को प्रस्नवाचक का चीन जो सब लगा है वो सही लगा है कि Pardon me के बाद पूल स्टाप फिर ओ गाड दिया हुआ है तो अगर डी में देखेंएं तो पाड़न मी के बाद कामा दिया है ओ गॉड लिखा है तो यहां पर जो आप्शन है तीन नंबर का डी सही होगा आपका तो यही चीजें हैं इसको थोड़ा सा और स्पीड में हम देख लेंगे चीजों को select the proper contraction for the bold word in the sentence मतलब इसमें जो bold word है प्रापर कॉंट्रेक्शन जो प्रापर वे में लिखा हुआ है सही तरीके से उसको हमें select करना है तो यह साल नॉट है हर जगां पर जो भी आप दिया है तो सैल का ऐसे नहीं होता है should है तो sound है ऐसा कोई sentence नहीं है यहां है ऐसा भी कोई sentence नहीं है डी में भी आप देख रहे है तो इसलिए यहां देखिए student लिखा हुआ है आसानी से समझ पाएंगे चीजों को तो यहां पर answer वो सही होगा which of the following sentence is correctly punctuated यहां भी वही बात है question number 5 question number 5 क्या करा है which of the following sentence is correctly punctuated same बात वही कही गई है तो इसमें अगर हम देखेंगे question number 5 में तो question number 5 fifth number कह रहा है कि the student wrote that each of the experiment was successful यहां पर that भी लगा यह देखिए direct indirect से question belong करता है जो आप narration पड़ते हैं तो that लग गया जबकि जब कामा inverted कामा राता है that move हो जाता है तो वो wrong हो गया the student wrote फिर कामा inverted कामा में तो रोट के बाद यह चीजे लिखा हुआ है यहां पर past indefinite का simple type का sentence है तरीका यह नहीं है जब रोट है और बात पूरी कहनी है तो the student wrote that each of the experiments was successful तो this answer will be correct उसके बाद none of this भी दिया था which are the following कामा रूल is incorrect which are the following कामा रूल्स is incorrect मतलब यह जो रूल दिया हुआ है कौन सा गलत है तो जानते हैं आपकी मैंने बताया था कि तीन चीजें आपको इंगलिस में पढ़नी है एक तो punctuation पढ़ना है change of tense पढ़ना है और number पढ़ना है singular plural तो sorry यह आपका बचन है number है तो यहां पर देखेंगे question number six में place the comma after items in series जब कोई बात लिखी रहती है जैसे राम, मोहन, सोहन तो आप कामा कामा दे के लिखते हैं लास्ट में इत्यादी लिखते हैं तो इस तरीके से चीजें है place comma after introductory element in the sentence introductory element के बाद भी sentence के बाद भी कामा लगता है place the comma before coordinating conjunction that join independent classes जब दो classes को conjunction द्वारा जोडते हैं coordinating conjunction द्वारा तो अभी कामा का प्रियोग होता है set of restrictive essential elements with the comma यह wrong लिखा हुआ है इसमें कामा का नहीं होता use set of restrictive जिसको कोई set of restriction मतलब किसी चीज़ को मना करना restricted करना essential elements with the comma उसमें जो जरूरत के तत्व होते हैं या word होते हैं वहाँ पे कामा लगता है तो ऐसर नहीं है तो here is d option will be correct तो यह हो गया आपका 6 number उसके बाद हम देखें के 7 number क्या कह रहा है which of the following sorry sorry 7 number which of the following possessives is correctly punctuated the library lost all its book that everyone guesses that car is not yours that car is not yours so here is यह होगा कि the library lost all its book सभी book library the library lost library ने खो दिया all its book यह सभी किताब है तो इस तरह से यह देखिए प्रॉपर वे में लिखा है बस यह देखना है चीजहें प्रॉपर वे में है या नहीं यह चीजहें तभी आप देखपाएंगे track यहां पर देखिए करी फूल स्टाफ हैं то कहीं व्लटा पलटा कामा लगा हुआ यहां पर द देखिए आप ऐन饇 return to our city आप हमारे सहर कब आएंगे तो अब यहां पर क्या बोल रहा है अब वाक की जब समझ होगी तब ही हम चीजों को समझ पाएंगे जैसे या इंट्रोगेट्यू टाइप के संटेंस हैं इंट्रोगेट्यू टाइप का मतलब प्रस्नवाचक वाक क्या हैं तो इसमें सिंपल सी बात है जब पुछा गया कि वेन विल यू रिटॉन टू आवर सीटी आफ हमारे सहर कब आएंगे तो सीधी सी बात है कि यह यहां पर सही गजांगा और कोश्चन मार्क लग जाएगा नाइन नमर्बर दो ऑफ़र्फ दचिल्ड्रेन बनानाज एपड पीयर्स के नाम दिये व werden तो यहां पर बनानाज के वाद काम रहें एपल्स के बाद काम रहेंगा पीर्स के बाद अपल्स का मरूकर्ट के लिखने के बाद जो last सब्द होता है उससे पहले and आता है तो यह चीज़े हैं तो अब यहाँ पर आप क्या use करेंगे देखिए a तो a यहाँ पर सही हो जाएगा कामा है फिर semi column none of these है आइफन है तो यहाँ पर जो answer आपका सही होगा कामा होगा 9 का है अगर हम आप से 10th number की बात करें तो 10th number क्या करा है the rich was a self-made man the rich was a self-made man तो यहाँ पर a hyphen याँ यह वाले symbol का use होगा hyphen symbol का use होगा hyphen symbol ऐसे होता है days की तरह छोटा होता है tom said tom said dot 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 I have not seen coral today coral का मतलब होता है यहाँ पर एक movie से तो tom ऐसा बोल रहा है कि उसने आज यह movie coral movie नहीं देखी है तो यहाँ पर यह देख आप देख पा रहा है कि tom said है फिर वो कहा फिर कामा inverted कामा लगेगा तो यह चीज़ें यह देखिए b number जो है speech mark बोला है b number जो बोला है speech mark तो b वाला answer सही होगा तो ऐसे आपको समझना है दोस्तों jack फिर dot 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 the carpenter फिर मेडे cup board jack उसके बाद कॉमा jack वह यह दे carpenter मेडे cup board बनाया तो यहाँ पर कॉमा का प्रियोग होगा क्योंकि बाकी चीज़े आप देख पारे है bracket लिखा है question mark लिखा है semi colon लिखा है तो जो बारक answer सही होगा वो आपका होगा A तेरह में jim lives in Australia his brother lives in England अब देखिए यह बड़ी समझ वाली बात है तेरह number क्या कह रहा है कि jim lives in Australia his brother lives in England तो यहाँ पर आप अगर यूज करेंगे तो semi colon का प्रियोग करेंगे क्योंकि semi colon का मतलब होता है अर्ध वी राम तो आस्ट्रेलिया के बाद semi colon का प्रियोग होगा फिर his brother lives in England होगा तो ऐसे I found Clary's jacket 14 number I found Clary's jacket on the chair जो मैंने पाया Clary's jacket Clary's की जैकेट है वो चेर पर पड़ी हुई है तो Clary's की जैकेट तो I found Clary's jacket तो अब देखे Clary's लिखा है तो जैसे fathers लिखते हैं father's name तो apostrophe लगाते हैं जिससे हिंदी निकलती है पिता का नाम तो यहां पर जो एंसर होगा C सही होगा apostrophe लगेगा Clary's के आगे ऐसे ही दोस्तों Ronnie, I you in a long time how you been तो अब 15 नमबर क्या कहे रहा है 15 नमबर आब वाक्य से आपको समझना है Ronnie फिर आई बोल रहा है you in a long time how you been question mark I was seen you in a long time I saw you in a long time I haven't seen या I had not seen या I hadn't seen तो यह चीजों को समझ लें दोस्तों क्या कह रहा है यहां पर यह होगा present perfect के carding क्या बोला है यहां देखिए verb की third form भी लगी है have भी लगा है तो जो present perfect का helping verb होता है side क्रिया होता है तो Ronnie I haven't seen you in a long time Ronnie मैं तुम्हें बहुत काफी लंबे समय से नहीं देखा हूँ how have you been आप कैसे हो इसका जो हिंदी साब्दी करत होगा इस तरीके का होगा इसलिए यहां पर have not लगेगा जबकि बाकी के यह तीन word नहीं वहाँ पे add किये जाएंगे क्योंकि वो proper अर्थ नहीं देंगे proper tense नहीं बनाएंगे तो इसके बाद अगर हम देखे some the marathon for the first time in 2009 अब some आपका नाउन है बोल रहा है कि the marathon for the first time तो in 2009 यानि past की बात है तो यहां पे देखे is running continuous है runs indefinite का simple है has run perfect है तो यहां पे देखे रहन लिखा है आप देख पा रहे हैं बी में कि ran है तो some ran the marathon for the first time in 2009 यानि some पहली बार जो मेराथन दवड़ा वो 2009 में दवड़ा था some 2009 में पहली बार मेराथन में भाग लिया था या दवड़ा था जो भी है आप इस तरीके से हिंदी उसका बोल सकते हैं did you play tennis yesterday देखिए अब देखिए 10 आ गया 17 नमबर बहुत इजी होगा did you play tennis yesterday क्या आपने कल tennis खेला अब इस 10 के बारे में बताना है आपको तो did का प्रियोग हुआ है question mark है तो simple सी बात है कि वो simple past है फिर have you seen the recently वॉलिवूड film have you seen अब यहाँ पर दोनों प्रकार की बाते हो रही है क्या बोल रहा है have you seen the recent have you seen the recent Hollywood film अब है का प्रियोग हुआ है scene का भी प्रियोग हुआ है तो अब यह कौन सा टेंस होगा आप जानते हैं कि present perfect present perfect tense में verb की जो होती है third form लगती है present perfect में verb की third form लगती है और उसकी जो helping verb होती है have होती है तो इसलिए यहाँ पर 20 है Shakespeare has written ध्यान दीजे Shakespeare has written Shakespeare has written dramas appealing to people of all ages Shakespeare ने बहुत ही fantastic बहुत ही अच्छा सभी उम्र के लोगों के लिए drama लिखा था तो अब यहाँ पर हमको 19 नमबर में बोलना है तो 19 नमबर में has written लगा है तो has written अगर है तो present perfect has है present perfect का helping verb होता है और third form लगा है तो सभी tense के perfect tense में verb का third form लगता है 20 नमबर the flight before the reach the airport अब इस पर आप क्या करेंगे इस पर आप क्या करेंगे तो will have taken off, has taken off, is taking off, was taking off the flight before we reach the airport हम लोगों को airport पहुँचने से पहले flight चली गई तो the flight has taken off this is the proper, the flight has taken off before we reach the airport हम लोगों को airport पहुचने से पहले flight चली गई 21 नमबर important है, काफी जैसा वहाँ पर आप देख पार है number मैंने बोला कि singular plural number से related आप को चीजों को पढ़नी है तो इसमें क्या है दोस्तों बहुत symbol मैंने example दिया हुआ है दो तरह कि आप number जानते हैं singular number होता है, plural number होता है questions कैसे होते हैं singular और plural से ज्यादा तर जो generally आप देखते हैं कि singular number जो होता है simply उसमें yes लगा देते हैं plural बन जाता है, जैसे fan का fans हो गया, chair का chairs हो गया, cert का cert हो गया तो इस तरह से सब में yes लग गया, तो आपका बन गया जो भी है singular से plural बन गया तो generally ऐसे होता है, लेकिन कुछ rule भी होते हैं, यदि singular common noun होता है मैं अगर यहाँ से बात करूँ class से बात करूँ, तो class जो है common noun होता है, तो ऐसे वाकियों में common noun अगर singular number है और common noun है, तो वहाँ पर yes लगा करके sentence को बनाया जाता है singular से plural जैसे class यानि का अक्षा आपका common noun है, तो common noun होने की वज़े से singular number common noun है, तो इसमें yes लग जाएगा, तो class का classes हो गया, match है, matches हो गया, bench है, benches हो गया, lady है, आप ही देखी, यहाँ से थोड़ा सा rule आपका change होगा, तो यदि किसी common noun का जो last letter है, जैसा आप सभी जानते हैं कि y होता है, तो जब हम उसका plural बनाते हैं, जैसे ladies आप कहते हैं, लेडी कहते हैं, लेडी कहते हैं, तो जब आप उसका plural बनाते हैं, तो y को आप रिमूब कर देते हैं, आई यह से कब, singular से plural बनाते वक्त, यानि एक बचन से बहु बचन बनाते वक्त, आप y को हटाएंगे, और इसके जगां आई यह लिग देंगे, तो डे का play אो गया, की-का kis हो गया, day का days हो गया, photo का photos हो गया, kilo का kilos हो गया, तो y के पहले, अगर आप चीजों को देखें, कि y के पहले जब consonant होता है, तब i-yes नहीं लगता है, जहां मैंने यहां पे ladies वाले में दिखा है था आपको जब आप ladies sorry थोड़ा सा मुझे से mistake हो गया बोलने में तो जो lady यानि y से पहले अगर consonant होता है तो i,es लगता है और y से पहले y से पहले consonant होता है तो i,es लगता है जैसे कि आप देख रहें कि यहां y से पहले r है तो i,es लगा है y से पहले d है तो i,es लगा है और y के पहले जब wavils होगा y के पहले अगर wavils होगा तो सिर्फ हम yes का use करेंगे जैसे आप a,e,i,o,u a,e,i,o,u तो y से पहले wavils होगा तो देखिए यहां भी play में भी y से पहले wavils है तो plays हो गया key y से पहले wavils है तो keys हो गया day में y से पहले wavils है जैसे a,e,i,o,u यह जो पांस लेटर होते हैं consonant और wavils में alphabate में wavils के तो हमें यह rule है कि y से पहले अगर यह होगा तो हम सिर्फ yes का use करेंगे जैसे photo नहीं sorry यहां से दूसरा rule start हो जाएगा तो यह चीज़े हैं यहां से rule होगा singular number अगर common noun है जिनके last में o रहता है और o के पहले consonant भी रहता है लेकिन सिर्फ yes जोड़कर plural बनाया जाता है जैसे photo का है photos kilo का kilos है piano का piano हो गया अब देखिए यहां से आपको थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है यदि किसी singular common noun का last letter f और y puis हो तो f को हटा करके या tarcários को हटा करके v es मैं क्या बोला यदि किसी singular common noun का जैसे काफ है गाय का बच्चा होता है बच्चणा होता है तो इसको क्या बोल रहे है कि अगर f या ifi होता है तो उसको हटा करके جب plural बनाते हैं तो v e s जोड़तें तो cough को जब यहां पर आप करेंगे तो cough सोगया यल silent रहता है लोफ है तो यहां पर आप लोफ में f को हटा करके इसका plural अगर बनाए आप तो v e s हो गया दोस्तों ये थोड़े से common rule थे जो मैंने बताएं आपको इसको और details में जब आप singular और plural का chapter पढ़ेंगे यानी number पढ़ेंगे जिसको हिंदी में बचन कहते हैं तो वहाँ पे सारे rule दिये हैं इस questions में मैंने चीजों को क्या किया है कैसे mix up किया है जैसा UPSC ने बोला है UPSC ने जैसा अनुदेसक का syllabus जारी किया है उस syllabus के recording मैंने चीजों को डाला है यहां English literacy में बहुत सारी चीजों डाली जा सकती थी लेकिन हमने punctuation number और tense तो ये जो questions थे इसमें आपने देखा कि मैंने tense को भी cover किया number को भी cover किया number के जो कुछ rule है singular plural कैसे बनते हैं कब क्या रहता है तो क्या होता है उसके बाद punctuation क्या हां प्रस्नवाचक का चिन लगेगा कहां full stop लगेगा कहां कामा लगेगा कहां बिसमें बोधक mark लगेगा जिसको exclamation mark आप कहते हैं तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ों को मैंने जोड़ा है समझाने की कोसिस किया है ऐसे ही जो next है unit second जो आएगा यूपी अनुदेशक का unit second जो आएगा जो chapter पढ़ाऊंगा या जो chapter आपको कराऊंगा तो उसके लिए आप वीडियो में continue बने रहें चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके रखें ताकि आपको चीज़ों को at least एक समझ हो जाए कि exam जैसा आप सभी जानते है कि UP3SC पहली बार उत्तर प्रदेश ITI अनुदेशक की भरती में retain exam UP3SC के तुरू होने जा रहा है तो किसी को अभी ये नहीं idea है कि किस तरह के questions आएंगे क्या pattern होगा लेकिन UP3SC ने जो जारी किया है pattern और उस pattern पे जो उन्होंने शलेबल जारी किया है उसके recording हम आप लोगों को classes करा रहे हैं तो दोस्तों एक बार फीर से आप सभी को wish you all the best Thank you for watching लेते हैं आप लोगों से बिदाब बने रही है e and info पर Thank you